आगर मालवा की पिपलोन कला इस्थित भारतिय स्टेक बैंक की स्थानिय ब्रांच में बैंक मैनेजर और कर्मचार्यों पर रामजन को परिशान करने को लेकर आरूप लग रहे हैं बताया जा रहा है कि लंबी लंबी कतारों में खड़े बैंक के भोपता प्रति दिन परिशान होकर बिना काम हुए घर लोट रहे हैं जानकारी के मुताबिक भारतिय स्टेक बैंक की शाखा में तकरीबन 30 से 40 गाओं आते हैं सूत्रों की माने तो इस बैंक शाखा में स्टाफ का अभाव है आरोप है कि बैंक मैनेजर की मनमानी की चलते ग्रामीर आए दिन परिशान होते हैं देश में बड़े बड़े दावे करने वाली भारतिय स्टेक बैंक की इस शाखा में ग्रामिडों की लंबी-Lंबी कतारे और उनका काम ना होना इस बात को साबित करता है कि स्टेक बैंक की शाखा में किस तरह की ला परवाही हो रही है। बीते दिनों D.N.U. टाइम के समवाद दाता नंदकिशोर कालेग जब S.B.I. की स्थापना पर ग्रामिडों की परिशानियों को आमजन के सामने दिखाने के लिए कवरेज करने के लिए पहुँचे तो उनसे भी बैंक कर्मचारी गाइड वे बैंक मैनेजर ने अभधर नहीं है और यह अपनी मनमानी से ग्रामिडों को परिशान कर रहे हैं जिस पर साशन प्रसाशन को कारिवाही करना चाहिए आगर मालवा से नंदकिशोर कालेग लाला की रिपोर्ट